नमस्कार साथियो आज हम सुनेंगे कहानी बहुत भूखी इल्ली इसे लिखा है एरिक कारले ने तथा हिंदी में अनुवादित किया है आसुतोस उपाध्याये ने इस कहानी के माध्यम से हम जानेंगे कि एक विध्यार्थी कैसे पुस्तकाले की पुस्तकों से आनंद के साथ अपने पाठ्ठरकम की विशेवस्तू समझ सकता है तो आईए सुनते हैं कहानी बहुत भूखी इल्ली चांदनी रात में किसी पत्ते पर एक छोटा सा अंडा जन्मा अगले इतबार सुबह सुबह नर्म गर्म सूरज पूरब के आसमांस में कूता हुआ आया उसे देखते ही एक छोटी और बहुत भूखी इल्ली अंडे से बाहर निकल आई बाहर आते ही वे खाना ढूंडने लगी सौमबार को उसने एक सेव कुत्रा लेकिन वह अब भी भूखी थी मंगलबार को उसने दो नासपातियां चवाई फिर भी उसका पेट ना भरा बुद्धवार को उसने तीन पुलम चूसे लेकिन वह अब भी भूखी थी गुरुवार को उसने चार श्ट्रोवेरियां चवाई लेकिन उसका पेट फिर भी ना भरा सुक्रवार को उसने पाँच संत्रे खए लेकिन वह अब भी भूखी ही थी सनीवार को वह एक चौकलेट, एक आइसक्रीम, एक अचार, एक चीज का टुकड़ा, एक सलामी की फाँग, एक लॉली पॉप, एक टुकड़ा चेरो पाई, एक सौसेज, एक कपकेक और एक टुकड़ा तर्बूच चट कर गई उस रात उसे बड़े जोर का पेट दर्द हुआ, अगले दिन फिर से इतवार था, इल्ली ने एक साफ सुथरी हरी पत्ती चबाई, उसके बाद उसे थोड़ा आराम मिला, अब उसे जरा भी भूख नहीं थी, और अब भे नन्नी सी इल्ली नहीं थी, अब भे खूब मुठ की इल्ली में बदल चुकी थी, उसने अपने चारो ओर छोटा सा घर बनाया, जिसका नाम था कौकून, इस घर में मैं पूरे दो हफ्ते सोई, फिर उसने घर में छोटा सा छेद बनाया, और धक्का मार कर बाहर आ गई, अरे वा, इल्ली इतनी खूब सूरा तितली बन हमारी ये कहानी कैसी लगी, हमें कमेंट करकर जरूर बताईएगा, धन्यवाद